आज मैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सी दही की शरबत की रेसिपी लेके आई हूँ और इसमें मैंने ड्राई फ्रूट और ताज़े फ्रूट भी डाले हैं तो ये हेल्दी भी बन गई है और ये जल्दी से बन जाती है, सभी को पसंद आती है। तो आइए बनाते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Nanda Vaishnav, अपने यूट्यूब चैनल नंदा की रेसिपीज़ में आपका स्वागत करती हूं। मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
तो यहाँ पर दही के शरबत के लिए दही ले ली हूँ, दो गिलास जितना एकदम फ्रेश है। चीनी ले ली हूँ, स्वाद अनुसार डालेंगे। यहाँ आइस क्यूब ले ली हूँ एक कटोरी और यहाँ पर मैं सेब और केला को एकदम बारीक बारीक काट ली हूँ और यहाँ टूटी फ्रूटी ले ली हूँ एक चम्मच जितना सजाने के लिए और इलायची ले ली हूँ चार से पाँच कूट के। यहाँ पर मैं चार से पाँच खजूर को काट के ले ली हूँ। थोड़ा सा मैं किशमिश ले ली हूँ, पिस्ता ले ली हूँ और नारियल भी थोड़ा कद्दूकस करके ले ली हूँ, जो कि सूखा नारियल है। और यहाँ पर देखिए इन सब की मात्रा आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा बढ़ा दीजिए। और यहाँ पे फ्रूट में आप जो मर्ज़ी वो फ्रूट ले सकते हैं और ड्राई फ्रूट में भी आपको जो मर्ज़ी वो ले सकते हैं, जैसे काजू बादाम ये सब भी ले सकते हैं। मैं नहीं ली हूँ, नहीं तो फ्रूट का ही स्वाद आएगा, दही का नहीं है ना। तो यहाँ पर देखिए दही को मैं गंजी में डाल रही हूँ, तो इसमें बना रही हूँ। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और थोड़ा खट्टा भी है, तो इसमें हमको पानी भी मिलाना पड़ेगा, नहीं तो एकदम गाढ़ा है, इतना गाढ़ा का शरबत नहीं बन सकता है ना। तो थोड़ा सा पतला करेंगे हम, पानी डाल देंगे दो गिलास जितना, या जितने लोगों के लिए आप बना रहे हो उस हिसाब से पानी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं छः चम्मच जितना यहाँ पर चीनी डाल रही हूँ, तो स्वाद अनुसार डाल दीजिए आप। और हम तुरंत बना के तुरंत पीने के लिए बना रहे हैं, तो यहाँ पर बर्फ़ डाल रही हूँ मैं। तो देखिए चीनी अच्छे से मिल जाएगी और दही भी अच्छे से हो जाएगा। इसके लिए हम घोटनी से, दाल घोटनी से अच्छे से घोट देंगे, चाहे तो आप मिक्सी जार में भी डाल करके चला सकते हैं। तो देखिए घोटनी से भी घोटने में कोई दिक्कत नहीं होती, आसानी से हो जाती है। देखिए इस तरीके से अच्छे से पतली हो गई है। तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट को मैं पूरा नहीं डालूंगी, आधा आधा ही डालूंगी। आप सूखे नारियल की जगह पे आप ताज़ा वाला नारियल को भी काट के या कद्दूकस करके डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर सूखा नारियल को कद्दूकस करके डाली हूँ। तो बस इन सबको मैं आधा आधा ही डालूँगी। तो बनने के बाद जब ऊपर से भी डालते हैं ना तो अच्छा भी लगता है और पीते समय आधा चबा के खाओ तो मज़ा आ जाता है। तो इस तरीके से देखिए फल को भी मैं आधा डालूँगी और आधा बचा लूँगी। आप फल में भी जो मर्ज़ी आप डाल सकते हैं। तो केला और सेब ही ली हूँ मैं। और यहाँ पर देखिए इलायची भी डाल रही हूँ, टूटी फ्रूटी अभी नहीं डालूँगी मैं। और इसे अच्छे से हम घोट लेंगे। देखिए इस तरीके से सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। केला भी क्या है, दही में जब मिलता है ना तो स्वाद बहुत अच्छा आ जाता है। तो देखिए इस तरीके से, चाहे आप इसे lassi भी बोल सकते हैं, तैयार है तो ग्लास में आइए डाल लेते हैं।
तो ये जो इतनी तेज़ धूप पड़ रही है और गर्मी पड़ रही है, इसमें ठंडा ठंडा हमको Dahi Ka sharbat मिल जाए तो क्या ही बात है। आप लोग भी बनाते हैं क्या, बताइएगा ज़रूर। और आप लोग किस तरीके से बनाते हैं ये भी बताइएगा। तो देखिए मैं इस तरीके से फ्रूट और ड्राई फ्रूट से सजा दे रही हूँ। तो देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना, तो पीने में भी बहुत अच्छा लगता है। यदि आप लोगों को थोड़ी भी ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। लाइक देते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है और वीडियो बनाने का मन करता है। तो देखिए यहाँ पर मैं टूटी फ्रूटी भी ऊपर से सजा दे रही हूँ। तो देखिए हमारा ये Dahi Ka sharbat या lassi, जो भी आपकी मर्ज़ी बोलिए, बस बन के तैयार है। तो आप लोग भी बनाइए और ज़रूर पीजिए। तो जल्द मिलती हूँ एक नई video में एक टेस्टी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।